हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है यदि बल का मान F बराबर पी टी की power minus one plus alpha T द्वारा दिए जाएँ, जहाँ t समय है तो P की इकाई किसके समान होगी? तो चलिए हम इसको देखते हैं। तो बच्चों अगर हम बात करें पी टी की इकाई किसके समान होगी, तो पी टी की जो पी टी की पावर माइनस वन ये किसके समान होगी? ये हमारी समान होगी बल के बच्चों समान होगी, क्योंकि अगर दो भौतिक राशि जुड़ रही हैं, एक ये एक ये, तो इनकी जो राशि है वो हमारे जो है बल के बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पर से हम देखें तो बल का हमारा जो बीमा होता है वो होता है एम एल टी की पावर माइनस दो, और यहाँ से हम देखें पी टी का हो गया माइनस वन, तो हम यहाँ से पी बराबर देखें तो ये हमारा हो जाएगा एम एल टी की पावर माइनस वन। तो अब यहाँ से हमने पी की जो है बीमा ये निकाल लिया है। अब हमसे पूछ रहा है कि इन कि ये जो है पी की बीमा किसके समान होगी, तो हम आइए देखते हैं वेग की बात करें। अगर ऑप्शन नंबर एक की बात करें वेग, तो वेग होता है मीटर पर सेकेंड यानी एल टी की पावर माइनस वन। अगर हम देखें तो ये गलत है। अब हम बात करें विस्थापन की, विस्थापन जो है हमारा एल में रहेगा यानी उसका भी नहीं होगा। त्वरण की हम बात करें, त्वरण हमारा क्या होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यानी एल टी की पावर माइनस दो। अब हम बात करें ऑप्शन नंबर डी संवेग की, तो हमारा जो संवेग होता है वो होता है एम वी। तो संवेग जो है एम का क्या हो जाएगा एम और वी का क्या होता है एल टी की power minus one metre per second. तो हम ये देखें एम एल टी की पावर माइनस वन, तो हमने हमारा पी का क्या बीमा था एम एल टी की पावर माइनस वन, और हमने संवेग का क्या निकाला एम एल टी की पावर माइनस वन, यानी जो पी की इकाई है वो किसके समान है संवेग के समान है, यानी हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है वो करेक्ट आंसर है। Thank you.